अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. और आज मैं बना रही हूँ street style authentic veg momos, उसके साथ चटनी भी। तो चलिए देखते हैं क्या क्या लगेगा। आधा पत्ता गोभी ले लिया है, एक बड़ी शिमला मिर्च ली है, एक बड़ी गाजर ली है, चार से पाँच हरी मिर्चें हैं और सात से आठ जवे लहसुन के हैं। आपको चाहिए तो अदरक भी ले लो। आप पहले ये दो चीज़ों को मैं पीस के ले लूँगी, लहसुन और मिर्ची को। तो थोड़ा सा एक टेबल स्पून जितना ऑयल डालना है, ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है आपको, बस हल्का सा ऑयल डालना है कि आप सौटे कर लो हर एक चीज़ को। तो यहाँ पे जो ग्रीन चिली और लहसुन का पेस्ट बनाया था वो मैं हल्का सा इसमें भून लूँगी दो सेकंड के लिए। फिर मैं हल्की सी प्याज डाल दूँगी इसमें। एक ही चॉप करी थी मैंने, ज़्यादा प्याज नहीं डाली। अगर आपको अच्छी लगती है तो आप ज़्यादा डाल सकते हो। शिमला मिर्च छोड़ के जो दोनों सब्जियां हैं, गाजर और पत्ता गोभी, वो डाल दीजिए। शिमला मिर्च हम लोग लास्ट में ऐड करेंगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सौगी हो जाएगी वरना। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ one teaspoon vinegar, one teaspoon soya sauce. बाकी सब आप ऊपर नीचे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो। नमक अपने हिसाब से हाफ़ टी स्पून होगा, ज़्यादा नहीं डालना है। वन टीस्पून डाला है ब्लैक पेपर पाउडर। गाइस एकदम ऑथेंटिक बनता है, आप एक बार ज़रूर मेरे कहने से ट्राई करिएगा, मैं इसकी गारंटी ले सकती हूँ आपसे। यहाँ पे जो एक शिमला मिर्च चॉप करी थी वो डाल देनी है अब मुझे, क्योंकि ऑलमोस्ट हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च डाल दी, उसको अच्छे से मिला दिया। यहाँ पे मैंने लिया है one teaspoon red chilli sauce. Red chilli sauce नहीं है आपके पास तो आपके पास अगर शेज़वान चटनी है वो डाल दीजिए, वरना केचप भी डाल सकते हो। वैसे ये रेड चिली सॉस का अलग टेस्ट है। तो ये सब्जियां हो चुकी है, ज़्यादा नहीं पकाना है आपको। यहाँ पे देखिए दो कप मैंने मैदा लिया है, हाफ़ टी स्पून इसमें नमक डाला है और वन टीस्पून इसमें ऑयल डाला है। और पानी थोड़ा थोड़ा करके आपको इसको गूंदना है अच्छे से, और ज़्यादा नरम नहीं आपको डो करना है और ना ज़्यादा कड़क, आपको बीच का रखना है। मैं आपको उसकी अभी थिकनेस भी बताऊंगी। धीरे धीरे करके आप पानी डालिए। ये देखिए सब एक जैसे जुट हो गया है। तो ये जो आटा आप गूंदते हो ना, आपको बहुत अच्छे से इसको मलना है, वरना अगर मलोगे नहीं तो ये इस मोमोज़ के जो स्टफिंग है वो अच्छे से नहीं बैठेगी अंदर। यहाँ पे देखिए उंगली पे नहीं चिपक चिपक रहा है मेरे आटा भी। तो ये स्टेज पे आपको गूंदना है, इस स्टेज तक दस मिनट रख दीजिए उसको ढक के। यहाँ पे चटनी का मैं बता रही हूँ, एक टमाटर लिया है, चार लाल मिर्चें ली हैं सूखी वाली, और सात आठ जवे लिए हैं लहसुन के मैंने। अगर आप कम तीखा खाते हो तो मिर्चें थोड़ी कम कर लीजिए, दो डालिए सिर्फ। अगर आपको ज़्यादा बनाना है चटनी तो इसको डबल क्वांटिटी में कर लो।
और यहाँ पे देखिए एक पैन में इसको बहुत अच्छी तरीके से 10 से 15 मिनट आपको इसको बॉईल करने रख देना है। तो दूसरी तरफ आते हैं, तो 10 मिनट हो चुके हैं आटे में और एज़ यूजुअल बहुत ज़्यादा गर्मी है तो मैं इसको अपने रूम में बैठ के बना रही थी, एसी चल रहा था इस वजह से। तो यहाँ पे देखिए आज street style बना रही हूँ तो एकदम ऑथेंटिक वे में बना रही हूँ। छोटी छोटी लोई बना के मैं उसको बेलूँगी, फिर उसको स्टफिंग करूँगी। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो guys please subscribe to my channel और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको सारी लेटेस्ट अपडेट मिल सके। यहाँ पे आप साइज़ देखो कितना छोटा लोई है, ज़्यादा बड़ा पेड़ा नहीं लेना है आपको, वरना बहुत ज़्यादा बड़ी आपकी मोमोज़ हो जाएगी। अगर इससे ज़्यादा बड़ा लोगे फिर वो मोमोज़ अच्छा भी नहीं लगता और जिसमें हम लोग इसको स्टीम करते हैं वो उसमें सिर्फ चार से पाँच ही आ पाएंगे। गाइज़ मैंने पहले भी दो मोमोज़ की रेसिपी शेयर करी है, एक चिकन और एक पनीर मोमोज़। गाइज़ ये बहुत ही अच्छी रेसिपी बनके तैयार हुई थी, एकदम street style में। मैं तो कह रही हूँ उससे भी अच्छी, क्योंकि मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद आई थी। आपको ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, एकदम बारीक बेलना है ताकि आपका जो मैदा है वो एकदम थिक ना लगे आपको। तो लिमिटेड वे में आपको बेलना है उसको, पूड़ी को, और साइज़ अपने हिसाब से रखिए गाइस। एक टेबलस्पून जितना स्टफिंग इसमें जाएगी। अगर आपको एकदम डिटेल में फोल्डिंग सीखनी है तो आप मेरी पनीर मोमोज़ जाके देख सकते हो, उसमें मैंने एकदम डिटेल में बताया है आपको फोल्ड कैसे करना है। आज मैं बना रही थी तो मैंने सोचा कि रेसिपी आपके साथ शेयर कर दूं ताकि आप लोग भी बनाएं अपने अपने घरों में, क्योंकि मुझे मोमोज़ की चटनी की रिक्वेस्ट आई थी मेरी फ्रेंड रुखसार से, तो मैंने इसलिए ये वीडियो बनाई है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से टमाटर गल चुके हैं, इसको बस पीसना है मुझे, स्किन निकाल के इसको पीसना है मुझे। स्किन ज़रूर निकाल दीजिएगा। अगर आपको चाहिए तो आप इसमें रेड चिली सॉस भी ऐड कर सकते हो हल्का टैंगीनेस लाने के लिए, लेकिन इतना ही काफ़ी था। अगर आपको चाहिए तो आप ऐड कर दो। यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें मैंने इसमें ऐड कर दी है। आपको गार्लिक क्लोव्स अच्छी खासी लेनी है इसमें। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून डाला है नमक, हाफ़ टी स्पून डाला है विनेगर और इसको ग्राइंड कर लिया है। तो हो गई हमारी चटनी। गाइज़ यहाँ पे मैंने पानी भी साथ साथ गर्म होने रख दिया था एक बड़े से टोप में। उसके ऊपर मैं छन्नी रखूँगी, अगर आपके पास स्टीमर है तो बहुत अच्छी बात है। उसको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है ऑयल से और मैं एक एक मोमोज़ को दूर दूर रख रही हूँ। इतनी आसान रेसिपी है और झटपट बनने वाली है और सबको घर में पसंद आएगी। एक बार ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। देखिए मैंने एक एक मोमोज़ को प्लेस कर दिया है। अब मुझे इसको बड़े से ढक्कन से ढक देना है ताकि हवा कहीं से बाहर ना निकले।
तो 10 मिनट के बाद देखिए हमारे मोमोज़ हो चुके हैं। वेज हैं तो जल्दी पक जाता है क्योंकि हमने सब्जियां भी इसकी पका ली थी। आपको ऐसे टच करके देखना, अगर आपकी फिंगर में चिपक रहा है तो समझो आपके मोमोज़ अभी हुए नहीं हैं। मेरे ऑलरेडी हो चुके थे, नहीं चिपक रहे थे तो मैंने निकाल लिया है। आज दो साइज़ के मैंने बनाए हैं, दो शेप के मतलब। यहाँ पे देखिए एक एक को निकाल रही हूँ, मैं नेक्स्ट बैच भी ऐसे ही बनाऊँगी। तो गाइज़ आपको कैसी लगी ये रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। इंशाल्लाह मैं आपके साथ ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़, वीडियोस, व्लॉग सब लेकर आऊँगी। सो गाइज़ अब मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़ और दुआओं में ज़रूर याद रखिए।